Hello friends, welcome to my YouTube channel Tips Guru दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप सभी students के लिए लेके आया हूँ एक ऐसा notification जिससे आपका दिलखोस हो जाएगा लेकिन दोस्तो उस notification के बारे में बात करने से पहले आप सभी students को Tips Guru की तरफ से और Ignu की तरफ से नए साल की बहुत-बहुत सुपकाम नाए Wish you a very happy new year दोस्तो आप में से काफी students अपने promote वाले option form के बारे में बात कर रहे हैं तो उसके बारे में भी आज की इसी वीडियो में बात करेंगे दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी students से मेरी request है कि Ignu की तरफ से अभी जल्दी जल्दी एक के बाद एक नए नए notifications आने वाले हैं इसलिए दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो फ्रेंड्स वीडियो के नीचे subscribe का बटन दिया हुआ है आप उसको क्लिक करके और पास में नोडिफिकेशन बैल आइकन को प्रेस कर दीजेगा आपको टाइम टाइम पे सभी information मिलती रहें दोस्तो पहले बात कर लेते हैं आपके examination form आपके assignment submission और आपके project submission के बारे में क्योंकि इगनू की तरफ से आप सभी students के लिए इसकी last date extend कर दी गई है अगर आप इगनू की official website पे चेक करते हैं तो इसका अभी तक कोई भी notification update नहीं कर पाई थे तो वो सभी students अभी 7 जनवरी तक 7 जनवरी तक अपना exam form fill up कर सकते हैं वो भी बिना किसी late fees के यहाँ पे दोस्तों clearly mention किया गया है without late fees इसके अलावा दोस्तों आपके assignment submission के लिए आपकी last date पहले दी गई थी 31 दिसंबा तक उसे अभी extend करके 15 जनवरी तक कर दिया फ्रेंट्स मैं आपको यह exam form में इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि इगनो की तरफ से यह आपकी dates extend तो कर दी गई लेकिन अभी तक notification upload नहीं किया गया जल्दी ही वो notification भी upload कर दिया जाएगा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं अपने assignment submission के लिए 15 जनवरी की last date दी गई है इसी तरीके से आपका जो project submission वाला portal है इसमें आप easily देख सकते हैं कि आपके project dissertation, field work journals, internship reports इन सभी के लिए आपकी जो last date पहले 31 दिसंबर तक दी गई थी उसे अभी extend करके और 15 जनवरी तक कर दिय दोस्तों आप मेंसे काफी students जिन्होंने अभी तक miss कर दिया होगा वो सभी students अभी जल्दी से जल्दी इन सभी को complete कर सकते हैं आप मेंसे काफी ऐसे students है जिन्होंने अपने assignments जमा करवा दिये लेकिन आपका assignment का submission status यहाँ पर show नहीं कर रहा उन सभी students को मैंने बताया है कि आप अपने assignments एक बार फिट से जमा करवा दिये आपने जो assignments बनाए वे हैं उनकी validity अभी 15 जनवरी तक ही है अगर आप उसके बाद में अपने assignments को जमा करवाएंगे तो वो assignments आपके old assignments हो जाएंगे पुराने assignments हो जाएंगे और उनको फिर accept नहीं किया जाएगा इसके लिए दोस्त इगनू की तरफ से promote किया जाएगा उन सभी students के लिए आपका promote वाला option form अभी तक इगनू की तरफ से release नहीं किया गया अभी आपका promotion वाला option form तयार किया जा रहा है और 7 से 8 जनवरी के पहले ही उसको इगनू की website पे upload कर दिया जाएगा क्योंकि आपके option form के लिए बाद में 31 जनवरी की last date भी दी जाएगी इसलिए दोस्तों इन सभी की information के लिए आप वीडियो को time time पे देखते रहेगा तो friends आज की वीडियो में इतना ही आसर करता हूँ आपको ये information पसंद आई होगी वीडियो को like कर दिजेगा और अपने friends के साथ में share कर दिजेगा आप अगर channel प पास में notification bell icon को press कर दिजेगा thank you friends keep watching tips guru